सबसे पहले मैं आपको बता दूँ इसकी रेटेंग 4.3 की है दूसरी बात यह RBI रजिस्टर है ठीक है अब यहाँ पर यह सवाल आता है कि इसमें अगर हम एकाउंट ओपिन करेंगे तो कितना हमको यहाँ पर जो है लिमिट मिल सकती है तो देखा वाई अगर आप फर्स टाइ तक का इंस्टेंटली यहाँ पर लिमिट आपको मिल जाती है अब एक बात और यहाँ पर बता दूए आपको अगर आप सोच रहे होंगे कि हम टाइम पर रिपेमेंट करेंगे तो हमारी लिमिट इंक्रीज होते होते लाखों पहुंच जाएगी तो ऐसा पॉसिवल नहीं है इस पे लेटर की मिनीमम से मिनीमम एक हजार रुपे से लगा करके मैक्समम दस हजार रुपे तक की ही क्रेट लाइन आपको प्राप्त कराई जाती है मतलब अगर आप टैम टू टैम रिपेमेंट करोगे तो एक हजार रुपे से लगा करके आपकी लिमिट बढ़ करके दस ह अगर आप दियात एरिये से हो तो आप इसमें बिल्कुल भी अप्लाई ला करो डॉकमेंट चले जाएंगे और आपका लॉन भी अप्रूब नहीं होगा मतलब जो लिमेट वो भी अप्रूब नहीं होगा चलिए हम step by step आपको सब कुछ जानकारी बताते हैं अपने इस वीडियो के अंदर ठीके प्रेंड जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो इन्होंने एक एक जामपल बताया है कि अगर आप 10,000 रुपे लेते हो बताँ 10,000 रुपे की यहाँ पर आपको लिमिट मिलती है तो फिर और आप उसको जब बेंक में ट्रांसवर करोगे तो यहाँ पर दो मनते से लगा करके 12 मन तक का 10 रुपे आपको सेलर करने का ओक्षन दिया जाएगा जिस प्रकास से मनी टैप अपलिकेशन में दिया जाता है फिर उसमें 15% पर एनुएल के साफ से चार्ज लगाया जाएग और यहाँ पर कनवर फीस की बात करने तो 300 रुपया कनवर फीस भी लगेगी टोटल इंटरेस आप 15 रुपय बैठेगा और यहाँ पर दोस्तों कनवर फीस बिला करके 18 रुपया करना होगा 11,800 रुपया यह इसका फंडा बैठ है तो गाइज मैं आपको बता दू कि जब आ इंटरेस फिरी लिमिट मिलका है एसा बिलकुल नहीं है, हला कि इंटरेस जो आपको यह पर लिमिट मिलती है और यह अप्लिके काम कैसे करती है वह भी मैं आपको दिखाता हूँ तो देखो भाई जैसे हम अप्लिकेस को open करते हैं तो फटाक पेस का नाम है और यहाँ पर इस प्रकार का daxboard open हो जाता है मतलब दोस्तों यहाँ पर आपको scanner का भी features मिलेगा QR code scan करके भी आप पैसा जो है बैंक में transfer कर सकते हो यहाँ पर हम gate start पर click करेंगे और यहाँ पर आपको choose करना होगा Hindi या English तो हमने यहाँ पर दोस्तों English चूज करके पहले से रखे हुई है अब यहाँ पर दोस्तों KYC के लिए आपको जरूरी होगा आधर काड पैन काड ठीक है अब हम यहाँ पर दोस्तों continue करेंगे उससे पहले यह company बता रही है कि आपको employment ID जरूरी है ठीक है आधर काड जरूरी है पैन काड जरूरी है continue पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर allow करतेंगे और यहाँ पर जो है हम आगी की और बढ़ जाएंगे जैसे हम बढ़ेंगे mobile number डाल देंगे ठीक एक one time OTPI हमारे registered mobile number पर हमको यहाँ पर डालना होगा जल्दी हैं आपके connect area में जो है service लाएंगे और आपको सूचित करेंगे तो देखो दोस्तों आप यहाँ पर ट्राइ करने में कुछ नहीं जाता है अगर आपको limit मिलती है तो definitely आप यूज कर सकते है नहीं मिलती तो हम क्या कर सकते भाया लेकिन आप एक पर try जरूर करो मेरे कहने से जरूर करो try क्योंकि limit मिलती है तो काफी अच्छा आपको benefit भी हो जाएगा ठीक है अलाकि मुझे नहीं limit मिली है तो मैंने आपको दिखा दिया अपने account ओपर करके क्योंकि मैं जिस भी आपनी के से वीडियो बनाता हूं उस पर मैं थोड़ा try करके देखता हूं मुझ